Hello my viewers, welcome back to my channel Aru ki rasoi में आप लोग का स्वागत है। कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। तो मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। ये नई रेसिपी नाश्ता की है, बहुत ही हेल्दी रेसिपी मैं लेकर आई हूँ। तो मैंने कुछ मूंगफली ले ली है, उसको पहले ऐसे ही भून लेंगे। थोड़े से उसको भूनने के बाद इधर मैं चुकंदर और गाजर काट रही हूँ बारीक बारीक सा। देखिए अच्छे से मूंगफली भुना चुके हैं। हाथों से मसल से देखते हैं, जब मूंगफली भुनाते हैं तो एक लाइन सा बन जाता है मूंगफली में, फटने लगता है, जैसे उसके छिलके अलग होने लगते हैं। तो आपके मूंगफली रेडी हो गए हैं। तो इसको प्लेट में रख लेते हैं। बहुत ही टेस्टी नाश्ता है, आप अपने दिनचर्या में इसको शामिल कर सकते हैं। इससे कोई नुकसान भी नहीं होगा, हेल्थ के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। तो मैंने एक पत्ता गोभी को बारीक बारीक चॉप कर ली है और गाजर चुकंदर को भी मैंने बारीक बारीक काट ली है। आधा चुकंदर ली हूँ और दो गाजर ली थी। तो मैंने इधर कढ़ाई चढ़ा दी है। एक चम्मच के आसपास मैंने सरसों का तेल डाल दी, साबुत जीरा डाल दी हूँ। बस जीरे से इसको तड़का देंगे। लहसुन की कुछ कलियाँ तीन चार, हरी मिर्च चार और थोड़े से अदरक को मैं बारीक बारीक काट के तड़के में डाल दी हूँ। तो इस तरह जो पहले से गाजर और चुकंदर मैंने काटी हुई थी उसको धुल के थोड़ी देर इसको भून लेते हैं, बहुत अच्छे से ही भुना जाएगा। तो इसमें मैंने कुछ aloo को भी ऐड करूँगी, बहुत ही टेस्टी लगेगा और बच्चों को भी पसंद आएगा, बड़ों को भी पसंद आएगा। aloo सभी सब्जियों को ऐड करके आप इसी तरह हेल्दी नाश्ता बना सकते हैं। तो मैंने aloo को भी ऐड कर ली, थोड़ी देर इसको फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद और इधर क्या है, इनके पापा जा रहे हैं तो बाबू जोर जोर से रो रहा है, मेरे पास आ गया तो मैं इनको चुपवा रही हूँ। किसी काम के लिए इन पापा को उनके जाना होता है तो ये भी चलेंगे तो मैं भी जाऊँगा, मैं भी जाऊँगा। तो इस तरह रो रहे थे। इधर मैं बना भी रही थी इन लोगों का नाश्ता। तो बच्चों के लिए जो था बड़े वाला वो जो स्कूल चला गया, ये आज गए नहीं। टिफ़िन में जो है पैक की थी चीला, मीठा चीला बनाई थी। बाबू को बहुत पसंद है, बड़े वाले को तो छोटे वाले को भी पसंद है। मैंने उसको दे दिया, हमके बाबू तुम तक इसको खाओ, मैं नाश्ता रेडी कर दूँ। गए हैं फूल लाने तो अभी आ ही जाएंगे। अब मैं पत्ता गोभी को ऐड कर देती हूँ और जो चुकंदर गाजर aloo था वो अच्छे से भुना चुका है। तो थोड़ी देर इसको चला लेते हैं। इसमें हम डाल देते हैं हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, कम ज़्यादा जिस तरह आप लोग खाते हो उसके हिसाब से हम इसमें ऐड कर देंगे। बिना मसाले का बनता है और बहुत ही हेल्दीएस्ट होता है। तो इस तरह इसको मिक्स करके चला देंगे थोड़ी देर और फिर ढक देते हैं। बहुत ही जल्दी झटपट से बन भी जाता है। थोड़ी देर कुक हो जाएगा तो मूंगफली दाने को ऐड करेंगे।
आप कभी भी बनाइए, सभी को पसंद आएगा, बड़ों को तो और भी पसंद आएगा। आपको पता है ये पत्ते गोभी में बहुत सारे गुण होते हैं, चुकंदर में भी होते हैं और मूंगफली दाना तो वैसे ही बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और मैं aloo को भी डाल दी हूँ। सभी अपने अपने स्थान पे महान है। जितनी सब्जियाँ हैं, aloo के बिना कोई भी सब्जी बन भी नहीं सकती, तो मैं जहाँ तक जानती हूँ, <laughs> क्योंकि हर सीजन में मिलने वाला aloo ही एक ऐसी सब्जी है। तो ये पूरी तरह से रेडी हो चुका है। बीच बीच में दो तीन बार मैंने चलाया और अच्छे से भून लिया। और पत्ता गोभी भी सॉफ्ट हो जाते हैं और सारी सब्जियां भी। तो इसमें जब गैस बंद कर देंगे तो चाट मसाला ऐड कर देंगे और भी ये टेस्टी हो जाएगा। देखिए कितने अच्छे से निखर के आया हुआ है। बहुत ही हेल्दी नाश्ता है, ज़रूर ट्राई करके बताइएगा। चाहे आप इसको मॉर्निंग में बनाएं या इवनिंग में बनाएं या कोई मेहमान आ जाए उनको नाश्ते में कुछ करना है तो इस तरह हेल्दी नाश्ता आप दे सकते हैं। ये पूरी तरह से तैयार हो गया है तो प्लेटिंग कर देती हूँ, पापा जी को दे देती हूँ। देखिए ठंडा होने के बाद इसके कलर और भी अच्छे आ गए हैं। तो आप लोग भी बनाइए, अपने फैमिली को खिलाइए। नवरात्रि स्पेशल मैंने alookachaloo बनाई है, बहुत ही सिंपल है। अगर आप लोग देसी घी नहीं खाना चाहते हैं vrat में या कोई मसाले नहीं खाना चाहते हैं तो इस तरह बना सकते हैं। मैंने कुछ aloo को बॉईल कर लिए, मूंगफली दाने कुछ भून लिए हैं और आधे नींबू रख लिए, दो हरी मिर्च रख ली है। इसको जो बॉयल aloo है उनको छील के स्लाइसेस में कट कर लेंगे सभी आलूओं को। इस तरह देखिए मैंने स्लाइसेस में सर्कल सर्कल में कट कर ली है। ये बहुत ही टेस्टी बनता है, ना आपको गैस जलाने की ज़रूरत पड़ेगी ना अदर मसालों की झंझट पड़ेगी। तो इधर मैं तैयार कर रही थी, बाबू जो है गाना गा रहा था, टेंगे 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 मोई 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 मोई। ये लोग कार्टून देखते रहते हैं ना, तो मुझे हंसी आ रही थी उसके मुंह से क्यूट क्यूट से वॉइस सुनकर। तो मैंने इस तरह स्लाइसेस में कट कर ली है। और मूंगफली दाने ऐसे नहीं ऐड करने हैं, इसके सारे छिलकों को हमको उतार लेने हैं। तो छिलकों को हाथों से मसल के अलग कर लेंगे। अच्छे से ठंडा हो गया है पूरी तरह से मूंगफली दाना। तो इस तरह मसल के और जो छनौटा होता है जिससे पूरी छानते हैं उसका यूज करेंगे। आप तो फटक, हर किसी को फटकने आता नहीं है, तो इस तरह इसको यूज करके छिलकों को अलग कर सकते हैं। अब देखिए अलग हो गया उसका छिलका। और ये जो कचालू मैंने बनाया उसके ऊपर से इसको डाल देंगे। सेंधा नमक और लाल मिर्च को भून के मैंने पाउडर बना के रख ली है। आप चाहें तो इस तरह बना के रख के डाल सकते हैं, पूरी तरह से जितने स्वाद अनुसार आप बनाना चाहें, खाना चाहें आप इस तरह भी कर सकते हैं। दो हरी मिर्च ली है, उसको इस स्प्लिट में पहले कट करेंगे, फिर इसी को बारीक बारीक सा हम इसको चॉप कर लेंगे। देखिए इस तरह इसको कर लेंगे, जितनी तीखा आपको पसंद हो उस तरह कर सकते हैं। तो मैं vrat हूँ तो मैं सोची इस तरह कचालू जो मैं खाती हूँ अपने व्यूअर्स से फैमिली को ज़रूर शेयर करूँ। तो इस तरह मैं बना ली, सीधा नमक ऊपर से डाल दी और नींबू को अब इसके ऊपर से हम ऐसे बिना सीड के ऐसे कर सकते हैं। उसके सारे जूस जो है ऐसे निचोड़ कर डाल देंगे। फिर हाथों से मिक्स कर सकते हैं चम्मच से। अगर हाथ चम्मच से मिक्स ना हो पाए तो हाथों से मिक्स कर सकते हैं, बहुत आसानी से मिक्स हो जाएगा। तो मैंने अभी एक ही मिर्चा इसलिए डाली है क्योंकि बाबू भी हो सकता मांगे तो कम तीखा रहेगा तो खा भी लेगा। तो इस तरह ये रेडी हो चुका है। तो आप लोग कब बना रहे हैं? नवरात्रि में इस तरह आप लोग बना के खा सकते हैं, बिना घी मसाले और आग के कचालू इस तरह बना के खा सकते हैं। देखिए कितना टेस्टी बना है। कैसा लगा आज का ब्लॉग?
मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye, have a nice day my viewers, my family, bye.